हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा dfccil में वैकेंसी आ चुकी हैं, तो उसी के मैं previous year paper के बारे में बताने जा रहा हूं। तो ये paper 2016 का है, 17 तारीख 4 महीना, ठीक है, चार अप्रैल, सत्रह अप्रैल का paper है, शिफ्ट 2 है और ये executive पोस्ट वाला इलेक्ट्रिकल का है, ठीक है। सिविल का मैंने डाल दिया है और जो ऑपरेटिंग का है वो भी अभी डालने वाला हूँ। तो ये देखो टेक्निकल वाला पार्ट है और नीचे नॉन टेक वाला है। पहले नॉन टेक वाला देखते हैं, उसके बाद टेक्निकल वाला देखेंगे। ओके, तो देखो ये दिया है आपका पहला क्वेश्चन रीजनिंग का। ओके, तो इसमें क्या दिया है, देखो पहला क्वेश्चन सेटिंग अरेंजमेंट से है और ये इंग्लिश में है, तो इसे नहीं देखेंगे हम, दूसरा देखेंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं कैसे होगा। इसमें क्या है, ये एक सीक्वेंस में रखे हुए हैं, तो आपको ऑप्शन में से रख के देखना है कौन सा सही है ऑप्शन, ठीक है। तो जब हम ये पहली डैश की जगह है, जब हम पहला अक्षर रखेंगे बी या ए या ए, ठीक है, उसी तरह अगले रखते जाएंगे, डैश की जगह खाली जगह की जगह अगले अगले रखते जाएंगे, फिर देखेंगे क्या इसमें कोई सीक्वेंस बन रहा है, तब जाके वही ऑप्शन सही होगा। तो जैसे डबल ए है, उसके बाद ही खाली स्थान है, उसकी जगह हम ए रखते हैं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, triple A, triple A, okay. ऐसे ही अगले जो खाली स्थान है उसकी जगह बी रखेंगे, तो बी क्या हो जाएगा, बी और बी, एक बी और रखेंगे खाली स्थान है अगला वाला, तो इसकी जगह ट्रिपल बी, तो क्या हो गया, ट्रिपल ए ट्रिपल बी। ऐसे ही अगले जो खाली स्थान है उसकी जगह रखेंगे, इससे पहले दो ए और हैं तो इन्हें और लिख लेते हैं, डबल ए, तो डबल खाली स्थान है उसकी जगह क्या है, डबल बी, तो डबल बी। तो देखो पैटर्न बनना है, triple A triple B double A double B, इसी तरह आगे ए और बी, तो ये पैटर्न बनना है। ये option C is the right answer. इनमें से आप कोई भी ऑप्शन रख के देखो, कोई भी पैटर्न नहीं बनेगा। Identify the similar set of numbers, जिस तरह का ये एक सेट दिया है उसी तरह का चार ऑप्शन दिए हैं, उनमें से भी एक है, तो उसी को आपको चयन करना है कौन सा सही है। तो चौंसठ इक्यासी एक सौ चवालीस, पहले चारों ऑप्शन देख लो आप। देखो इसमें कुछ नहीं है, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इसमें क्या दिया है, चौंसठ इक्यासी एक सौ चवालीस, यहीं से साफ दिख रहा होगा ये क्या है, चौंसठ वर्ग है एक, जिस किसका स्क्वायर है, एट्थ का, और जो इक्यासी है वो किसका है, नाइन का स्क्वायर, और जो एक सौ चवालीस है वो ट्वेल्व का स्क्वायर है। तो ये क्या है, ये, ये है सेट ऑफ स्क्वायर। इसी तरह हमें देखना है इसमें से कौन सा सेट स्क्वायर का है। तो देखो इसमें ट्वेंटी वन आ रहा है, थर्टी, ये कुछ नहीं है, ठीक है, ये कोई स्क्वायर नहीं है। तो कौन सा option, A option is the right answer. इसमें क्या है, दो सौ छप्पन, तो ये किसका स्क्वायर है, सिक्सटीन का, ये अठारह का और ये उन्नीस का, इस तरह से है।
देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन को पढ़ के बताता हूँ, शायद साफ ना दिख रहा हो। In a certain code knowledge is coded is, ये दिया है two five six five three five four seven five. How is general coded, तो जनरल को किस फॉर्म, किसमें कोड किया जा सकता है, तो बताना है। जब नॉलेज को हम इसमें कोड करते हैं तो जनरल को किसमें कोड किया जाएगा, मेन बात ये है। तो देखो इसमें कुछ नहीं है, इसमें के को इसने किससे कोड किया है, दो से, पाँच, एन को किससे कोड किया है, पाँच से। तो ऐसे ही देखेंगे हम जी को किससे कोड किया है इसने, जी को इसने कोड किया है सात से। देखो जी, जी सेकंड लास्ट है, जी क्या है, सेकंड लास्ट, तो उसी को देखेंगे अभी। जी क्या है, सेकंड लास्ट, तो सेकंड लास्ट सेवन। जी को इसने किससे कोड किया है, सात से। जी को किससे कोड किया है, सात से। इसी तरह ई को किससे कोड किया है, तो पहले सात आएगा। ई को किससे कोड किया है, ई को इसने किया है पाँच से, ठीक है, तो पाँच आएगा। इसी तरह एन को इसने किससे कोड किया है, एन को इसने कोड किया है पाँच से, तो पाँच आएगा। अब, अब लास्ट से देख लेता हूँ मैं, लास्ट से, ठीक है, लास्ट वाला अक्षर, जैसे एल है, एल को इसने किससे कोड किया है, देखो एल को इसने कोड किया है तीन से, तीन से, ठीक है, तो तीन, लास्ट में तीन आएगा और शुरुआत में सेवन फाइव फाइव और लास्ट में थ्री। तो देखो ऐसा ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, शुरुआत में सेवन डबल फाइव, तो ऑप्शन आपका ये भी है और ये भी है, ये तो नहीं है। और लास्ट में कितना था, तीन, तो देखो इन दोनों में लास्ट में तीन किसमें है, इस वाले में, तो C option is the right answer. अगर आपको कोई भी सवाल समझ में ना आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और जो executive ऑपरेट, ऑपरेटिंग की जो पोस्ट हैं, ठीक है, तो उसकी तैयारी हमारी चैनल पे चलेगी, ठीक है, आप जाके देख सकते हो। वैसे भी नॉन टेक की तैयारी चलती रहती है। अभी यूपी मेट्रो की क्लास आई, यूपी मेट्रो की क्लासेस चली थी, तो ये क्वेश्चन नंबर पाँच है, आप देख लीजिए। और इसकी जो पीडीएफ है वो मैं, वो मैं टेलीग्राम चैनल पे डलवा दूंगा, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। If gun is coded H V W H V O then I B U is coded H. यदि गन को इसमें कोड किया जाता है तो आई बी यू को किसमें कोड किया जाएगा, तो देख लो एक बार। जी कितने पे आता है, सात पे, एच कितने पे आता है, आठ पे, सात और एक आठ। यू कितने पे आता है, इक्कीस पे, वी कितने पे आता है, बाईस पे, तो इक्कीस और एक बाईस। एन कितने पे आता है, फोर्टीन, ओ कितने पे आता है, पंद्रह, तो प्लस एक प्लस एक प्लस एक, सब में प्लस वन किया है। इसी तरह इसमें प्लस वन हो जाएगा। Then I B U is coded H, I कितने पे आता है, नाइन पे, तो टेन, जे, ठीक है, जे।
बी कितने पे आता है? दो पे, तो सी, सी प्लस वन, ठीक है, प्लस वन ऐड करते जाओ। यू कितने पे आता है? ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी टू, यू को किसमें? वी, ट्वेंटी टू, तो V, J C V, answer होगा आपका J C V, J C V. Okay, तो इसमें तो आंसर दिया नहीं है, इसमें दिया है एच ए टी, तो वैसे आंसर आपका ये सी होना चाहिए। इसने ये कैसे किया है, इसने देखो एक घटा दिया है, इसने एक घटा दिया है, आई में से एक माइनस किया, बी में से एक माइनस किया और यू में से एक माइनस किया। वैसे ऐसे होना नहीं चाहिए, आंसर तो वही होना चाहिए। अच्छा, अगला क्वेश्चन क्या दिया है, Mister C is sitting on ninth chair. Mister C हैं वो नाइन्थ चेयर पे बैठे हैं फ्रॉम द लेफ्ट, ठीक है, और जो सेवन्थ फ्रॉम द राइट, और राइट हैंड से वही चेयर कितने नंबर पे है, सेवनटीन, सत्रहवें पे। जैसे राइट से कितने पे है, लेफ्ट से कितने पे है, देखो लेफ्ट से कितने पे है, नाइन्थ पे, ओके, और जो राइट हैंड से है वो है सत्रह, सत्रहवें नंबर पे, सेवनटीन। तो पूछ रहा है टोटल नंबर ऑफ चेयर, इन दोनों को जोड़ो माइनस एक कर दो, ओके, सत्रह और आठ कितना हो गया, पच्चीस, तो पच्चीस इज द राइट आंसर. तो ये कैसे होता है देखो समझ लो, ये क्या है, ए बी सी डी ई। तो अब पूछ, अब एक क्वेश्चन दिया है कि सी का जो मतलब सी है वो इधर से कितने नंबर पे है, इधर से तीसरे नंबर पे है, और इधर से देखा जाए तो कितने नंबर पे, तब भी तीसरे नंबर पे है। तो पूछा है टोटल नंबर ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हैं, जैसे पाँच वर्ड्स दिए और पाँच वर्ड्स दिए हैं कि जो सी है वो इधर से तीसरे नंबर पे है, इधर से तीसरे नंबर पे है, टोटल कितने होंगे, तो टोटल बताइए। तो टोटल इन दोनों को जोड़ दो, एक घटा दो, तो कितना आ गया पाँच। तो इस तरह से वो है, ठीक है, सबको जोड़ दो, एक घटा दो। आगे चलते हैं, क्योंकि जो इधर से मतलब लेफ्ट से और राइट से जो बीच में होता है वो एक कॉमन ही हो जाता है एक तरह से। Iran is related to Baghdad in the same way Austria is related to. देखो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सातवां, ये कह रहा है ईरान जिस तरह बगदाद से संबंधित है उसी तरह ऑस्ट्रिया किससे संबंधित है। तो ईरान की राजधानी क्या होती है, बगदाद, और ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना। तो option A is the right answer.
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन आया आपका। X is the maternal aunt of Q and who is the son of Z and Z is the son in law of E, then how is X related to E. देखो मैटरनल आंट क्या होती है, मौसी, चाची, ताई, ठीक है, इस तरह से। तो क्या हो गया, X is the maternal aunt of Q, तो एक्स क्या है, एक्स मैटरनल आंट है, नेगेटिव लगाएंगे, लेडी है तो लेडी मतलब फीमेल, ठीक है, और आंट क्यू की, तो क्यू एक जनरेशन नीचे पहुंच जाएगा। Okay, who is the son of Z, जो कि जन, किसका पुत्र है, जो कि किसका पुत्र है, जेड का। ये क्या है, क्यू जेड का पुत्र है और एक्स इसकी क्या है, मौसी है। ओके, मौसी मान लो। And Z is the son in law of E, जो जेड है वो सन इन लॉ ई, ई का क्या है, दामाद है। Then how is X related to E, X related to E, X क्या है, एक्स क्या है, एक्स पुत्री है, ठीक है, तो option A is the right answer. X का ई से क्या संबंध है, तो एक्स क्या है, एक्स ई तो होगी, एक्स पुत्री तो होगी, तो option A is the right answer. In question को देखो ऐसे ही करते हैं, जो मेल होता है उसे पॉजिटिव लिखते हैं, जो फीमेल होता है उसे नेगेटिव लिखते हैं, और जनरेशन के हिसाब से एक ऊपर, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, determine the pattern and fill the missing words, ठीक है, ये पैटर्न दिया है, इसमें आपको मिसिंग वर्ड चूज करना है, क्या आएगा, तीन आठ अठारह अड़तीस और यहाँ पे क्या आएगा, देखो तीन पाँच, इसमें पाँच ऐड किया है, इसमें दस ऐड किया है, इसमें बीस ऐड किया है, तो इसमें चालीस ऐड होगा। ओके, देखो पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस दूनी अस्सी, तो इस तरह से ये ऐड होते आएंगे। तो चालीस ऐड कर दो अड़तीस में, तो कितना हो गया, सेवेंटी एट, सेवेंटी एट, और इसमें अस्सी ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी एट, तो ऑप्शन सेवेंटी एट होगा इसका। Okay, seventy eight, four is the right answer. अगला क्वेश्चन देख लो, डायरेक्शन डिस्टेंस। तो देखो इसमें क्या है, A and B started from a fixed place, ठीक है, एक प्लेस से ए और बी स्टार्ट होते हैं चलना। Okay, A move toward north, A किधर की तरफ जाता है, ए नॉर्थ की तरफ जाता है, and after walking three kilometre turn on right and cover चार किलोमीटर।
ये क्या कह रहा है, देखो इस तरह से है, ए और बी है, ये पॉइंट है कोई, यहाँ से ए और बी चलना प्रारंभ करते हैं। ए मूव टुवर्ड नॉर्थ, ए किधर की तरफ चलता है, ए चलता है नॉर्थ की तरफ। ये मैंने बता दिया है नॉर्थ ईस्ट वेस्ट, ठीक है, किस तरह से होते हैं। कितना चलता है, A north and after walking तीन किलोमीटर चलता है, ठीक है। ये कह रहा है कि नॉर्थ मूव करता है और तीन किलोमीटर घूमने के बाद टर्न करता है, turn to his right, right की तरफ, ठीक है। राइट किधर हो गया, राइट इसका राइट हो गया ये, ओके। तो राइट कितना चलता है ये, ये चलता है चार किलोमीटर। अब ठीक है, यहीं से तो मिले थे यहाँ से, अब यहाँ से चलेगा कौन, बी। तो बी को देखते हैं, बी मूव टुवर्ड वेस्ट, तो ईस्ट इधर है, वेस्ट इधर है, ठीक है, वेस्ट की तरफ चलता है, कितना चलता है west, and walk five kilometre, पाँच किलोमीटर चलता है, okay. Then turn on is right, right मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है। तो इसका राइट किधर होगा, इधर ऊपर की साइड, कितना चल गया, तीन किलोमीटर। Now how far, मतलब ये पूछ रहा है ए और बी, मतलब ए और बी के बीच की दूरी जनरल, ठीक है, मतलब पूछ रहा है ए बी से कितना दूर है, तो कितना है, तो देख लीजिए ये कितना हो गया, ये पाँच हो गया, इतनी दूरी कितनी होगी ये पाँच, और चार इधर है, तो पाँच प्लस चार कितना हो गया, नौ, तो नौ इज़ द राइट आंसर, नौ किलोमीटर। तो देखो आपका ये ख़त्म हो चुका है रीजनिंग वाला पार्ट। अब देखते हैं जीके वाला, उसके बाद टेक्निकल। तो देखो इसमें क्या है, 2016 की करंट पूछी गई है और ठीक है, तो the Indian constitution came into force on, ये क्या कह रहा है, 26 जनवरी 1950। तो देखो जो हमारा गणतंत्र लागू, संविधान लागू हुआ था, कब लागू हुआ था, ठीक है, 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। हमारा गणतंत्र जो गढ़ लागू हुआ था, संविधान एक तरह से कब लागू हुआ था, 26 जनवरी 1950। ये देख लीजिए अगला क्वेश्चन क्या है, who won the title of Australian Open tennis tournament. ये देखो करंट का है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन टूर्नामेंट पूछा है 2016 का, ठीक है।
Which of the following is not a unit used for measuring energy? ऐसी कौन सी यूनिट है जो एनर्जी को मेजर नहीं करती? तो देखो जूल भी करती है, जूल में भी एनर्जी को मापा जाता है, अर्ग में भी मापा जाता है, कैलोरीज में भी मापा जाता है। ये क्या है? ये कुछ नहीं, ठीक है, इसमें नहीं मापा जाता। जो परम युवा सेकंड है, Param Yuva second design by the C DAC in Pune, type of किस टाइप का है? सुपर कंप्यूटर है। ओके, परम युवा टू काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Who received K Veeramani social justice award, ये भी करंट का है, फॉर द ईयर 2016, Nitish Kumar. Okay, which Indian state has a separate constitution? Jammu and Kashmir. 2016 का क्वेश्चन है, आप देख लीजिए। फर्स्ट ऑफिशियल ये क्या है? In India was conducted in the year, ये भी करंट का ऑप्शन, करंट का है, ठीक है, ये करंट का नहीं। First official census in India was conducted in the year 1871। Okay, statistics ये देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये है और ये है, ठीक है। इस तरह से ये क्वेश्चन पूछे गए थे जीके के 10। और अब चलते हैं आपको टेक्निकल की तरफ लेके। टेक्निकल में देख लीजिए आप किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, देखो पहला क्वेश्चन ये दिया है, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये इस तरह से ये सारे क्वेश्चन दिए हैं। और इसकी मैं पीडीएफ देखो डलवा दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। ओके, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिए, अच्छी तरह देख लीजिए एक बार। ये सारे क्वेश्चन दिए हैं, देख लीजिए एक बार। और अगर कोई भी आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। ओके, और इसकी भी जो नॉन टेक की preparation है वो भी हमारी चैनल पे चलेगी, तो आप जाके क्लासेस कर सकते हो। ओके।